हेलो फ्रेंड्स मैं अनुपलताज किचन में आपका स्वागत करती हूँ आज हम बनाएंगे ब्रेट के गुलाब जामुन बनाने के लिए हम 10 पीस ब्रेट लिये हैं 300 ग्राम चीनी ड्राइफुर्स ड्राइफुर्स में बादाम काजू और किस्मिस लिये हैं 6 पीस इलाइची के दाने निकाल कर चूड लिये हैं एक गलास हलका गर्म दूद और पानी और डिप फ्राइफ करने के लिए तेल अब हम सबसे पहले चास्ती बनाएंगें इसने चीनी डालेंगे इसने पानी डालेंगे पानी डालेंगे अलसे से मिला देंगे और चक्तक मण चास्ती तेयार होगी तक हम ब्रेट के किनारों को काट लेंगे के साइड सारे किनारों को काट लेंगे इस तरह से हम साड़े ब्रेट की किनारों को काट कर निकाल देंगे इस तरह से हमने साड़े ब्रेट की किनारों को काट कर अलग कर दिये अब हम साड़े ब्रेट को छोटे टुकरों में तोड़कर एक बॉल में डालेंगे इस तरह से हमने साड़े ब्रेट की कट कर डाल दिये इसमें अब हम इसमें तोड़ डूर डालकर इसका अच्छी तरह से डूर बनाएंगे अच्छे से मिक्स करेंगे तोड़ डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे मसल कर चिपना कर लेंगे अब हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे अब हम इसमें दोचमर्स तेल डालेंगे अब हम इसे थोड़ी देल के लिए रख देंगे ब्रेट का डूर बनाने के लिए हमें आधा गिलास दूद लगा है और इस दूद को हम अच्छे से गाड़ा कर लिए थे पहले से अब हम बादाम और काजू को बारिक बारिक कट लेंगे कुछ बादाम और काजू को वैसे ही राने देंगे और सारे बादाम काजू को छोटे-छोटे टुप्रों में काट लेंगे प्राइम्स काट लिए चास्मी को चक कर लेंगे कि अब हम इन ट्राइफ बूट्स में थोड़ी सी इलाइची जानों को मिला देंगे और बचे वे इलाइची जानों को कि अब हम इस डो से गुलत जमन बनाएची जानों आप अपने अनुशार बना सकते हैं बढ़ाया चुटन इसे इस तरह से गुल करके इसमें गड़ा करेंगे और इसमें थोड़ी से ट्राइफ पूट्स बढ़ देंगे इसमें इस तरह से ट्राइफ पूट्स भड़कर इसे बंद कर देंगे और इसे अच्छा से गुल कर देंगे इसे हम इस तरह से गुल कर लेंगे इसमें गटा करके इसमें थोड़ी से ट्राइफ पूट्स परेंगे और इसे इस तरह से बंद कर देंगे इसे गुल करते हुए अच्छी तरह से बंद करेंगे इसी प्रेकारसियों सारे गुलाज्यमून को इस्टाफियों घर देंगे तास्नी को एकवर देख लेंगे चास्नी गाड़ी हो चुकी है तैयार है अब हम इसे गास बंद करके उतार लेंगे सारे गुलाज्यमून तैयार कर लिए है अब हम इसे डिफ ट्राइ करेंगे अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे तेल गरम हो गया है अब हम इसमें गुलाज्यमून डालकर ट्राइ करेंगे को अब हम प्लाइम कर देंगे एं अब हम तो आखल विलकुल हलके हाथा से तुमाना है और चारो चाट से गोल्डेन ब्राउन तर तल लेना है अब हमदाल चीटेक अब हम विर गास को बिर्लाश बंद शोटा करेंग पासाई कुलाल जामूल बॉल्डन ब्राउन हो चुका है अब हम इसे निकाल लेगे इसी तरा हम सारी गुला जामून को रिफ्राइ कर लेगे सारी गुलाब जामून को अच्छे से गॉल्डन ब्राउन होने तक कल लेना है लाब जामून अच्छे से गॉल्डन ब्राउन हो चुका है अब हम इसे निकाल लेगे याद बन कर देंगे अब हम सारी गुलाब जामून को चास्नी में डाल देंगे इसे एक घंटे के लिए चास्नी में डुबा रहने देंगे ताकि चास्नी गुलाब जामून के अंदर अब्जाब हो जाए एक घंटा हो चुका है अब हम इसे सर्विंग बॉल में गुलाब जामून को निकाल दिये हैं यह अच्छे से फूल गया है अब हम इसे ड्रैफोट से सजा देंगे में गुलाब जामून तयार है आप इसे घर पर जरूर ट्रैक करें अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें मिलते हैं फिर अगले रेसिपी के साथ